नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। राष्ट्रपति counting लगातार जारी है और इस बीच आपको बता दें कि पहले राउंड में Draupadi Murmu आगे चल रही हैं। बता दें आपको कि आज राष्ट्रपति की counting हो रही है, जो वोट हुए थे, और इस वोटों में Draupadi Murmu आगे चल रही हैं। द्रौपदी ने यहां पर yashwant sinha को पछाड़ दिया है। मुर्मू को 540 और सिन्हा को 208 वोट मिले हैं। बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें कि यहां पर Draupadi Murmu को 540 जबकि सिन्हा को 203 वोट मिले हैं। राष्ट्रपति counting लगातार जारी हो रही है और इसी बीच Draupadi Murmu का जो पलड़ा है वो भारी नजर आ रहा है। साथ ही साथ इस दौरान जो पहले राउंड की counting हुई है उसके बाद देश में जो आदिवासी समुदाय है उसमें खास तौर पर जश्न का माहौल भी देखने को मिल रहा है। और ईडी के सवालों का सामना करने के बाद अब सोनिया गांधी को लंच ब्रेक दिया गया है। ऐसे में कुछ ही देर में एक बार फिर से पूछताछ शुरू होगी, लेकिन इस बीच कांग्रेस कार्यकर्ताओं का विरोध लगातार जारी है। नेशनल हेराल्ड केस में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से पूछताछ चल रही है और इसी पूछताछ के विरोध में कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं का ये विरोध प्रदर्शन सामने आ रहा है। तस्वीरों में आपको दिखा दें कि यहाँ पर कांग्रेस कार्यकर्ता और नेता मौजूद हैं जिन पर वाटर कैनन का प्रयोग किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि यूथ कांग्रेस ने दिल्ली में शिवाजी ब्रिज पर प्रदर्शन किया और तीन ट्रेनें रोकी गई हैं। साथ ही साथ राजनिवास जाने के लिए अड़े हुए कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं को रोकने के लिए पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया है, जिसकी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किसी को आगे जाने की अनुमति नहीं दी जा रही। और ऐसे में कांग्रेस के द्वारा जब प्रदर्शन उग्र किया गया तो उन्हें रोकने के लिए पुलिस की तरफ से वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जा रहा है। आपको बता दें कि किसी को भी इस पॉइंट से आगे जाने की अनुमति नहीं है और कार्यकर्ताओं की तरफ से ईडी के पुतले भी जलाए जा रहे हैं। तो वहीं पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने जीएसटी की नई दरों को लेकर केंद्र सरकार पर तगड़ा हमला बोला है। एक रैली के दौरान ममता बनर्जी ने कहा है कि दही चावल अस्पताल के बेड तक पर जीएसटी लगा दिया गया है। ममता बनर्जी ने कहा कि क्या मरने पर भी जीएसटी लगेगा और मरने पर कितना जीएसटी लगाया जाएगा। कोलकाता में आयोजित की गई एक रैली में ममता बनर्जी ने अपने चिर परिचित आक्रामक अंदाज में केंद्र सरकार को घेरते हुए कहा है कि ईडी, सीबीआई बीजेपी की रीढ़ है, लेकिन इनके दम पर उनको कोई डरा नहीं सकता। ममता ने कहा कि मरने पर कितना जीएसटी चार्ज लगेगा, भारत के लोगों को और कितना लूटोगे। तो वहीं पश्चिम बंगाल की सीएम ने अपने सरकार की तारीफ करते हुए कहा है कि राज्य में कई परियोजनाओं पर काम चल रहा है और Tajpur port new Silicon Valley Bengal में बहुत सारी नौकरियां पैदा कर रही है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि राज्य को अगले 50 साल तक कोयले की चिंता नहीं करनी पड़ेगी।
गौरतलब है कि हाल ही में जीएसटी काउंसिल ने नई दरें लागू की हैं, जिसमें कई ऐसी चीजें हैं जिन पर टैक्स के दायरे में उन्हें लाया गया है और इसी को लेकर सरकार की आलोचना हो रही है। जीएसटी के नए स्लैब के मुताबिक पैकेट बंद और लेबल वाले प्रोडक्ट्स पर 18% का टैक्स लगेगा, लेकिन सबसे ज्यादा आलोचना मछली, दही, पनीर, लस्सी, शहद, सूखा मखाना, मुरमुरे, सूखा सोयाबीन और मटर जैसे उत्पाद, गेहूं और अन्य अनाज को टैक्स के दायरे में लाने पर हो रहा है। पर इन सब के बीच अब पांच फीसदी की दर इन पर जीएसटी लागू है और अब तक इन उत्पादों पर छूट मिली हुई थी। तो वहीं बीते दिनों केंद्र सरकार ने डेयरी प्रोडक्ट्स पर जीएसटी बढ़ाने का यह फैसला लिया है, जिसको लेकर देश में विरोधियों की परि जो है प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है और इसी बीच अब सरकार के इस फैसले पर विपक्षी पार्टियों ने भी सवाल खड़े कर दिए हैं। एक बार फिर से समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने सरकार के फैसले पर तंज कसा और उन्होंने ये कहा है कि दूध, दही और छाछ पर जीएसटी लगाने के फैसले पर यह तंज कसा है। इस दौरान अखिलेश यादव ने एक ट्वीट भी किया है। ट्वीट करते हुए उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि जय श्री कृष्णा। जन्माष्टमी के ठीक एक महीना पहले बीजेपी सरकार ने दूध, दही, छाछ पर जीएसटी लगाकर जो चोट कृष्ण भक्तों को दी है, उससे आहत होकर हर भोला कृष्ण भक्त पूछ रहा है कि क्या अब दूध का जला छाछ को भी दूध का दूध और दूधो नहाओ या दही जमाना जैसे जो मुहावरे हैं, क्या उन पर भी जीएसटी देना पड़ेगा। इससे पहले भी अखिलेश यादव ने सरकार के फैसले पर निशाना साधा था। उन्होंने तब लिखा था कि आज से आटा, दही, पनीर से लेकर ब्लेड, शॉर्पनर और एलईडी, इलाज, सफर सब पर जीएसटी की जो मार आम जनता पर पड़ी है, उससे दुखी होकर जीएसटी का एक नया भाव अर्थ सामने आया है। गई सारी तनख्वाह।